आज की अपने इस वीडियो में pronoun के यूजेज को देखेंगे, tricks के साथ समझेंगे कि कौन सा pronoun कहाँ यूज होगा और क्यों यूज होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये कुछ pronoun है। पहला सेंटेंस देखते हैं। पहला सेंटेंस है राधा लाइक्स ईटिंग, राधा खाना पसंद करती है। फिर डैश है फेवरेट फूड इज पुलाव। तो यहाँ पे राधा के लिए एक pronoun यूज करेंगे हम, जिसमें कह रहा है कि राधा लाइक्स ईटिंग और फिर आएगा her favourite food is pulao. ये हुआ अपना पहला सेंटेंस। दूसरा देखते हैं, rabbit is a pet animal. उसके बाद डैश है फर इज वेरी सॉफ्ट। तो कह रहा है कि रैबिट एक पेट एनिमल है, पालतू जानवर है, और उसके जो फर होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, उसके लिए हम उसका और उसकी दो ये pronoun होते हैं हिंदी में। तो उसकी के लिए आता है जो फेमिनिन को रिप्रेजेंट करता है उसके लिए सी आता है, और क्योंकि यहाँ रैबिट है तो रैबिट मैस्कुलिन हुआ, और इसके लिए जो आएगा वो क्या आएगा, वो आएगा हिज। अच्छा, रैबिट जो एनिमल्स होते हैं उनके लिए भी हम pronoun के रूप में ही सी का ही यूज करते हैं। जो ह्यूमन बीइंग के लिए यूज करते हैं वही इनके लिए भी यूज करते हैं। तो ये हमारे लिए जानना जरूरी है, इसके लिए कंफ्यूज नहीं होंगे। थर्ड देखते हैं। थर्ड है this book is dash it has my name. कह रहा है कि इस बुक पे मेरा नाम है। ये बात कह रहा है कि इस पे मेरा नाम है, तो दिस बुक इज, अगर मेरा नाम है तो किसका हुआ फिर, ऑब्वियसली माइन। क्या आप गेस कर पा रहे हैं? फोर्थ है Roshan likes to play with, Roshan खेलना पसंद करता है, ब्रदर आया है तो Roshan likes to play with, Roshan के साथ क्या आएगा, क्योंकि मैस्कुलिन है यहाँ पे आएगा हिज. जब मैस्कुलिन होगा तो वहाँ पे हिज आएगा और फेमिनिन होगा तो वहाँ पे हर आएगा। ये ट्रिक होता है और ये आप जानते भी होंगे। आगे देखते हैं, फिफ्थ देखेंगे, you and I live in the same house, मैं और तुम एक ही घर में रहते हैं। तो क्या आएगा यहाँ पे, दिस हाउस इज आवर्स, ये घर हमारा है क्योंकि हम दोनों इसमें रहते हैं। सिक्स देखेंगे, वी वेंट फॉर पिकनिक, हम पिकनिक के लिए गए, और जब हम गए यानी कि सारे लोग गए तो क्या आएगा, our trip was well planned, हमारा जो ट्रिप था बढ़िया से प्लान किया हुआ था। सेवन्थ देखेंगे, I think these keys are dash I left them on the table. अच्छा, यहाँ मेन बात यह है कि मैं इसको टेबल पे भूल गया था, तो जब मैं इसको टेबल पे भूल गया था तो ऑब्वियसली किसकी होगी, मेरी ही होगी, क्योंकि मैं ही भूला था। तो क्या आएगा यहाँ पे, I think these keys are mine, है ना, अंदाज़ा लगा रहा है वो, मतलब कह रहा है कि शायद ये मेरी ही है। ठीक है, क्या आप गेस कर पा रहे हैं कि यहाँ पे क्या आएगा? आई होप सो। आठवां देखते हैं, ही इज माई ब्रदर, वह मेरा भाई है। I will gift him a game. अगर यहाँ पे सिस्टर होता तो क्या आता, हर आता, है ना। नाइन देखेंगे, मीना इज माई फ्रेंड, Her school is in Janakpuri. Hello Rita, this is this pen, is this pen yours. ये कौन सा सेंटेंस होगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। So thanks for now, stay safe.